भारत में जो 6,747 जातियां थी, बाबा साहिब ने इन 6,747 जातियों को तीन बड़े हिस्सों में इकठा कर दिया और वे तीन बड़े हिस्से, S.C., S.T. और O.B.C. थे मगर हमारे जो नेतावाद है, जो बाबा साहिब के नाम पर आए, इन्होंने क्या किया? इन्होंने बस छोटे बड़े 10,000 संगठन बनाए और इनके अंतरगत काम किया और प्रतेक इन छोटे बड़े संगठनों के नेता, यह कहते हैं कि हमारे संगठन में रहना है, हमी सबसे अच्छे हैं, दूसरे नेता खराब है, दूसरे के संगठन में नहीं जाना है, बाबा साहिब, जिनों ने हम अधिकार वंचित वर्गों के लिए आरक्षन को लाया, वो आरक्षन भी अब चला गया, और इन संगठनों ने इसके खिलाफ आवाज भी नहीं उठाई, तो इन संगठनों के रहने का क्या मतलब है, कि ये हमारे आरक्षन को नहीं बचा पाए, ये छोटे बड़े संगठन, जो ये बोलते रहते हैं, कि हम बाबा साहिब को मानते हैं, लेकिन आप लोग क्या मानते हैं, कि आप लोग सबसे पहले तो आपस में संगठी थी नहीं है, इकठ जिद बनो, संगठित रहो, संघर्ज करो। लेकिन कोई भी संगठन बाबा साहिब के दिये गये इन सुत्रों का पालन नहीं करता। यदि पालन करता तो सबसे पहले ये छोटे बड़े संगठन आपस में इकठे होते हैं और एक साथ मिलकर हमारे वेलफेर के लिए आवाज उ अरक्षन का ध्यान नहीं रख सकते, अगर ये हमारे आरक्षन का ध्यान नहीं रख सकते, अगर ये हमारे खेत खलिहान में जो मजदूर काम कर रहे हैं ये उनका ध्यान नहीं रख सकते, अगर ये हमारे भूके लोगों का ध्यान नहीं रख सकते, अगर ये हमारे सम्विधा का ध्यान नहीं रख सकते हैं जो बाबा साहिब ने हमें दिया है उनको नहीं बचा सकते हैं और आपस में ही लड़ते जगड़ते रहते हैं हमारे लोग ऐसे ही मरते रहते हैं जगा जगा उनके साथ अत्याचार होते रहते हैं उनका शोशन किया जाता है लेकिन ये कभी भी सं संगठन हमारे किस काम के इन से हमारा क्या फायदा हो रहा है तो अगर ये संगठन हमारा वेलफेर नहीं कर पा रहे हैं तो हमें इनको छोड़ देना चाहिए इनको सपोर्ट करना बंद कर देना चाहिए इनके मानेताओं को छोड़ देना चाहिए इनको पैसे और समय देना बं जब तक कि ये हमारा समाजीक रूप से, आर्थिक रूप से पल्याण ना करें, सब तक हमें इनको समर्थन देना, बंद कर देना चाहिए. अगर ये छोटे बड़े संगर्थन, इकटे नहीं होंगे, संगर्थित नहीं होंगे, तो एक्ता नहीं बनेगी, जिसमें भारी नुकसान हमारे युवा वर्ग का है, क्योंकि उन्हें परियाप्त सिक्षा नहीं मिल रही है, उन्हें रोजगार नहीं मिल रहा है, उनकी शादिया विवा होने में बाधाय उत्पन हो रही है, और वे युवा वर्ग अपने परिवार का भरन पोशान, एवं उसका संचालन नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए जो भी संगर्थन है, वो सबसे पहले तो आपस में संगर्थित होईए, अगर आप वाकई में बाबा साहिब को मानते हैं, उनकी बातों का अनुसरन करते हैं, तो सबसे पहले आपस में आप लोग संगर्थित होईए, इकटे होकर आवाज उठाइए, जै विशाल भारत, जै समराट असुक, जै बुद्ध,